चलिए अब हम आपका एक Concept Test करते हैं। इस क्वेश्चन में हमें बोरैक्स में प्रेजेंट बोरॉन एटम्स की हाइब्रिडाइजेशन को पता करना है। तो आप वीडियो को यहाँ पर पॉज करिए और दो मिनट का समय लेकर बोरॉन एटम्स का हाइब्रिडाइजेशन पता करिए। आई होप आपने इस प्रॉब्लम को अच्छे से सॉल्व कर लिया होगा। तो चलिए देखते हैं कि इसका सॉल्यूशन क्या होता है। यदि हम बोरैक्स का स्ट्रक्चर देखें तो वह हमें कुछ इस तरह से मिलता है और इसमें अगर हम एक्सट्रीमली लेफ्ट और एक्सट्रीमली राइट बोरॉन एटम को देखें तो इन एटम्स ने तीन तीन कोवैलेंट बॉन्ड्स बना रखे हैं, तो इन एटम का हाइब्रिडाइजेशन होगा sp2। वहीं रिमेनिंग दोनों बोरेक्स एटम की बात करें तो इन एटम्स ने चार चार कोवैलेंट बॉन्ड बना रखे हैं, जिसके कारण इन एटम्स का हाइब्रिडाइजेशन होगा sp3। आई होप आप इस क्वेश्चन को आसानी से समझ गए होंगे।